नमस्कार दोस्तों, S N ELECTRICAL ACADEMY के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आईटीआई सेकेंड ईयर का बैक पेपर का एग्ज़ाम आज होने वाला है। जो स्टूडेंट आज एग्ज़ाम देने जा रहे हैं वो स्टूडेंट इस वीडियो को अच्छे से देख करके जाएंगे, क्योंकि ये जो क्वेश्चन आए हुए हैं, कल बैक पेपर हुआ था आईटीआई सेकेंड ईयर का CBT exam का, उसमें ये क्वेश्चन आए हुए थे जिन्होंने हमारे पास स्टूडेंट ने इन क्वेश्चनों को भेजा हुआ है। जिन स्टूडेंट का आज पेपर है, इस वीडियो में सभी क्वेश्चनों को अच्छे से देख करके और समझ करके जाएंगे। साथ ही साथ आपसे निवेदन रहेगा कि दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और यदि अभी तक हमारा चैनल आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरीके की वीडियो हम आपके बीच हमेशा लाते रहते हैं और आप चैनल सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आपको सबसे पहले इस वीडियो का अपडेट मिल जाएगा। तो दोस्तों, कल के डेट में कौन-कौन से क्वेश्चन आए हुए थे, उसी क्वेश्चनों को आज हम आपके बीच इन क्वेश्चनों को लाए हुए हैं। आइए आज के क्वेश्चन का हम लेवल देखते हैं कि कैसा रहा। और दोस्तों, इसमें जो है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी के और कुछ वर्कशॉप कैलकुलेशन के भी क्वेश्चन हमारे पास स्टूडेंट ने भेजा हुआ है। चलिए क्वेश्चन को हम देखते हैं। ये 36 नंबर क्वेश्चन आया हुआ था। इसमें कह रहा है कि अर्धवृत्ति की परिधि का फार्मूला क्या होता है। अर्धवृत्त की परिधि का जो फार्मूला होता है वो pi R plus two R होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये 64 नंबर पूछा, पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि सिम्पसन्स के नियम के अनुसार अनियमित आकार का क्षेत्रफल क्या होगा। ये ऐसा डायग्राम दिया हुआ था और इसका क्षेत्रफल पूछा गया था। तो इसका क्षेत्रफल का जो फार्मूला होता है वो एच अपान थ्री कोष्ट में Y one plus Y two plus four, अगले कोष्टक में Y two plus Y four plus Y six plus अगले कोष्ट में टू कोष्ट में Y three plus Y five. तो इसका क्षेत्रफल का फार्मूला ये हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आया हुआ था ये 65 नंबर, इसमें कह रहा है कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा किसे कहते हैं। तो वृत्त की जो सबसे बड़ी जीवा होती है वो व्यास होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, इसे फिगर दिया हुआ था और इसकी परिधि है, तो ये जो है वृत्त है और वृत्त की परिधि जो होती है वो टू पाई आर होती है। अगर वृत्त का क्षेत्रफल पूछे तो पाई आर स्क्वायर होता है। फिलहाल यहाँ परिधि पूछा है, इसलिए परिधि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये 67 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि अर्धवृत्त का क्षेत्रफल बताइए। ये जो डायग्राम बना है अर्धवृत्त बना है और इसका क्षेत्रफल पूछा है, तो इसका क्षेत्रफल जो होता है pi D square upon two होता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये 68 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है। अभी प्रीवियस क्वेश्चन में हम बताए कि वृत्त का क्षेत्रफल जो होता है पाई आर स्क्वायर होता है, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया हुआ था मैथ में, यानी डब्ल्यू सी एस में, वो ये आया था ए माइनस बी का होल स्क्वायर का सूत्र क्या होता है। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला हो जाएगा A square plus B square minus two A B होगा, जो कि आप देखेंगे ध्यान से तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है A square plus B square minus two A B, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये 24 नंबर क्वेश्चन, 124 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था कि ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर का फार्मूला। तो इसका हल करने के बाद क्या आएगा, तो आइए हम हल करते हैं। ए प्लस बी का होल स्क्वायर करेंगे तो A square plus B square plus two A B हो जाएगा, और ए माइनस बी का होल स्क्वायर करेंगे तो A square plus B square minus two A B हो जाएगा। चूँकि यहाँ माइनस लगा है तो इसमें माइनस से गुणा करेंगे तो ये भी माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा, और ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा। तो इसको अब जोड़ना है क्योंकि यहाँ जोड़ दिया हुआ है, तो प्लस बी स्क्वायर से माइनस बी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ए स्क्वायर से माइनस ए स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, plus two A B plus two A B जुड़ जाएगा, फोर ए बी हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है फोर ए बी, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो ये फिगर वाला आया था सत्ताईस नंबर, इसमें कह रहा है कि स्नेहक के लिए प्रयुक्त उपकरण का नाम क्या है। तो ये जो उपकरण है इसका नाम टी हैंडल, इसका हैंडल आप ध्यान से देखेंगे तो टी नुमा बना हुआ है, यानी टी हैंडल प्रेशर गेन है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, टी हैंडल प्रेशर गेन, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट जो वर्कशॉप कैलकुलेशन में क्वेश्चन आया था, ये तेरह नंबर आया था। ये इसमें कह रहा है कि यदि एक समतल पर ऊपर की ओर है तो बल क्या होगा, तो ये बल F इक्वल टू होता है W sine theta plus phi upon cos phi होता है, जो कि आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है W sine theta plus phi upon cos phi, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अब जो क्वेश्चन है वो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी का है और जो स्टूडेंट इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी का आज पेपर देने जा रहे हैं वो इन क्वेश्चनों को अच्छे से देखेंगे, क्योंकि देखा गया है कि क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, तो इसमें भी हंड्रेड परसेंट चांसेज है कि आपका रिपीट होगा क्वेश्चन। ये क्वेश्चन दिया हुआ है और इसमें कह रहा था कि ये किसका सिंबल है, तो आप ध्यान से देखेंगे कि इसके आउटपुट में इसका इनपुट ए और बी है, लेकिन आउटपुट में y equal to A into B पर बार दिया है, यानी ये जो है गेट एंड गेट है और उसके एक आगे नॉट गेट लग गया। मतलब एंड गेट का जब आप आउटपुट निकालेंगे तो ए इंटू बी होता है, और बार लगाने का मतलब है कि जो आउटपुट में आया है उसका अपोजिट करना है। तो जब ये एंड गेट का अपोजिट होता है ना तो वो नैंड गेट होता है, अर्थात ये नैंड गेट हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है नैंड गेट, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट सेवन नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि निष्क्रिय घटक कौन सा है, यानी पैसिव कंपोनेंट। पैसिव कंपोनेंट जो होते हैं वो आर एल सी होते हैं, मतलब रजिस्टर, इंडक्टर और कैपेसिटर होता है, और ये इलेक्ट्रिकल सर्किट में प्रयोग किए जाते हैं। जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में प्रयोग किया जाता है वो एक्टिव कंपोनेंट होता है, उसमें diac, diode, transistor, F A T, U J T, S C R, ये जितने भी होते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स सर्किट में प्रयोग होने वाले वो एक्टिव कंपोनेंट में आते हैं। तो यहाँ ऑप्शन जो है डायक है, एक्टिव कंपोनेंट होगा, डायोड ये भी एक्टिव होगा क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स में प्रयोग होता है, ट्रांजिस्टर ये भी इलेक्ट्रॉनिक्स में प्रयोग होता है इसलिए ये भी एक्टिव होगा। यहाँ पैसिव कहा है तो पैसिव यहाँ संधारित्र हो जाएगा, कैपेसिटर जो हो जाएगा जो सी से प्रेजेंट करते हैं, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये एट नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि ये सिंबल किसका है, तो ये जो सिंबल है ये मेन टर्मिनल वन है और मेन टर्मिनल टू है, और इसके अंदर जो स्ट्रक्चर बना हुआ है दो डायोड को एंटी पैरेलल जोड़ने के बाद जो संरचना का निर्माण होता है वो जो संरचना का निर्माण होता है वो डायक होता है। यानी डायक में क्या होगा कि दो डायोड को एंटी पैरेलल जोड़ने से जो संरचना का निर्माण होगा वो डायक होगा, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। Next question nine number question पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि हेक्साडेसिमल संख्या प्रणाली के कितने वर्ण होते हैं। तो हेक्साडेसिमल में ये जो प्रणाली चलती है वो चार चार टाइप की होती है। एक तो होती है बाइनरी, उसके बाद डेसिमल, उसके बाद ऑक्टल और उसके बाद हेक्साडेसिमल। तो इसमें रेडिक्स पूछा है, तो बाइनरी संख्या का रेडिक्स जो होता है वो टेन दो होता है और डेसिमल संख्या का रेडिक्स टेन होता है, ऑक्टल संख्या का रेडिक्स एट होता है और हेक्साडेसिमल संख्या का रेडिक्स जो होता है वो सोलह होता है। यहाँ हेक्साडेसिमल का ही पूछा था, यानी सोलह होगा, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है सोलह, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, ये सिंबल दिया हुआ था, इसमें पूछ रहा है कि कौन सी मोटर है। आप ध्यान से देखेंगे कि इधर से सप्लाई दिया जा रहा है, ये पॉजिटिव टर्मिनल हो गया और ये निगेटिव टर्मिनल हो गया। ये ए वन ए टू से जो दिखाया गया है ये आर्मेचर वाइंडिंग है और आर्मेचर वाइंडिंग के ठीक समानांतर में ये ई वन ई टू की एक वाइंडिंग है, मतलब ये ई वन ई टू जो वाइंडिंग है वो शंट फील्ड वाइंडिंग है और ये आर्मेचर वाइंडिंग है। जब आर्मेचर के ठीक समानांतर में शंट फील्ड वाइंडिंग आ जाती है तो ये जो मोटर होता है डीसी शंट मोटर होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, डीसी शंट मोटर। अगर ये चीज़ नहीं रहता और यहाँ पे ये बाइंडिंग रहती और इसको डी वन डी टू से रिप्रेजेंट करता तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर बनता ये सीरीज मोटर का हो जाता। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि डीसी मोटर में ईएमएफ की गणना करने का फॉर्मूला क्या होता है। तो डीसी मोटर हो या डीसी जनरेटर हो, दोनों में ईएमएफ गणना करने का फॉर्मूला एक ही होता है और EB equal to phi Z N P upon sixty A होता है। ईबी जो है बैक ईएमएफ है, फाई जो है फ्लक्स है, जेड जो है चालक की संख्या है, एन जो है गति है, पी जो है पोल है और ए जो है पैरेलल रास्तों की संख्या है। आप ध्यान से देखेंगे तो सी नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ध्यान रखिएगा डीसी मोटर हो या डीसी जनरेटर हो, दोनों में ईएमएफ गणना करने का फॉर्मूला सेम ही होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये seven number seventeen number question पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि इस उपकरण का नाम क्या है। तो ये उपकरण जो है ये ग्राउलर है और ग्राउलर जो होता है दो प्रकार का होता है, बाह्य ग्राउलर और आंतरिक ग्राउलर।
बाह्य ग्राउलर का प्रयोग डीसी मशीन में open circuit test, short circuit test और ग्राउंड टेस्ट ज्ञात करने के लिए किया जाता है। आंतरिक ग्राउलर का प्रयोग एसी मशीनों में open circuit test, short circuit test और ग्राउंड टेस्ट करने के लिए किया जाता है। तो ये जो फिगर दिया हुआ है ये बाह्य ग्राउलर का है। इस पे हम आर्मेचर रख करके और आर्मेचर में open circuit test, short circuit test और ग्राउंड टेस्ट ज्ञात कर सकते हैं। तो इसका आप ध्यान से नाम याद रखिएगा, इसका नाम जो है ग्राउलर है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये चौदह नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि चार पोल डीसी जनरेटर के डुप्लेक्स लैप वाइंडिंग में कितने पैरेलल रास्तों की संख्या होगी। लैप वाइंडिंग की विशेषता होती है कि जितने पोल होंगे उतने पैरेलल रास्ते होते हैं, और यहाँ पोल जो है चार दिया है, यानी पैरेलल रास्ते की संख्या भी चार हो जाएगी। लेकिन ये कंडीशन यहाँ लग गया कि ये यहाँ डुप्लेक्स वाइंडिंग है यानी दो है, तो टोटल रास्ते हो जाएंगे चार दूनी का आठ, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है एट, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। यदि यहाँ ट्रिप्लेक्स दिया रहता तो तीन से गुणा करते, यदि यहाँ क्वाडुप्लेक्स दिया रहता तो चार से गुणा करते। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये पंद्रह नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें डीसी जनरेटर के किस भाग को दिखाया गया है, तो ये जो भाग है ये आर्मेचर कोर लेमिनेशन है। इसका जो नाम होता है आर्मेचर कोर लेमिनेशन होता है। आप ध्यान से देखेंगे तो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है आर्मेचर कोर लेमिनेशन, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये तेरह नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी जनरेटर के किस भाग को दिखाया गया है, तो ये जो डीसी भाग, डीसी जनरेटर का जो भाग दिखाई दे रहा है ये टर्मिनल बॉक्स हो जाएगा, ये आई होल हो जाएगा। कहीं ले जाने के लिए मोटर को इसमें हुक फंसाते हैं और ये इसका बेस हो जाएगा। ये जो स्ट्रक्चर दिखाया दे रहा है ये जो है बॉडी है, या इसी को आप योक कह सकते हैं या इसी को फ्रेम भी कह सकते हैं। मतलब इस पूरे स्ट्रक्चर को तीन नामों से जाना जाता है, बॉडी, योक या फ्रेम। तो ऑप्शन नंबर आप ध्यान से देखेंगे तो डी में दिया हुआ है योक फ्रेम और इसी का दूसरा नाम बॉडी भी होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये फोर नंबर, इसमें कह रहा है कि डीसी जनरेटर में उत्पन्न ईएमएफ की गणना करने का फॉर्मूला क्या होता है। तो डीसी जनरेटर हो या डीसी मोटर हो, दोनों में ईएमएफ ज्ञात करने का फॉर्मूला सेम होता है, EB equal to phi Z N P upon sixty A होता है। ईबी जो है बैक ईएमएफ है, फाई जो है फ्लक्स है, जेड जो है चालक की संख्या है, एन जो है गति है, पी जो है पोल है और ए जो होता है पैरेलल रास्तों की संख्या होती है। आप ध्यान से देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है phi Z N P upon sixty A, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था फाइव नंबर, इसमें कह रहा है कि ईएमएफ की गणना करने का फार्मूला क्या होता है। तो डीसी मोटर में पूछा है, तो डीसी मोटर में V equal to E B plus I A R A होता है, मोटर के लिए है। अगर जनरेटर की बात करता तो केवल यहाँ माइनस कर देते हैं। फिलहाल यहाँ बैक ई में पूछा है, यानी ई बी का मान पूछ रहा है, तो मोटर है तो यहाँ प्लस यूज करेंगे और इसको इधर लेके चले आएंगे, यानी फाइनली जो ईएमएफ का फार्मूला बनेगा E B equal to V minus I A R A बनेगा। ये फार्मूला होगा डीसी मोटर में ईएमएफ ज्ञात करने का फार्मूला, जो कि आप ध्यान से देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और ये अंतिम क्वेश्चन होगा, जिसमें कह रहा है कि सिक्स नंबर में कि एक्स से दिखाए गए भाग का नाम क्या है। तो ये पूरा जो स्ट्रक्चर है और ये जो भाग है, ऊपर वाला भाग पोल है और इसके नीचे वाले हिस्से को हम कहते हैं पोल शू। पोल शू का काम होता है इस पोल पे जो फील्ड वाइंडिंग होती है उसको सपोर्ट देने का काम पोल शू का ही होता है। और साथ ही साथ स्टेटर और आर्मेचर के बीच का जो एयर गैप है उसमें फ्लक्स को समान रूप से वितरित करने का काम जो होता है वो पोल शू का ही होता है। अर्थात एक्स से दिखाए गए भाग का नाम पोल शू है, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो दोस्तों यही क्वेश्चन हमारे पास कुछ स्टूडेंट ने भेजा हुआ था, जिसका हम आपके बीच डिस्कशन किए। आप इस क्वेश्चन को यदि आपको आज पेपर देने जाना है तो इस क्वेश्चनों को अच्छे से देख करके और समझ करके जाइएगा। इसमें से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपको रिपीट मिलेंगे ही मिलेंगे। और दोस्तों साथ ही साथ आपसे निवेदन रहेगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और यदि आप इस हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।